दोस्तों गेहूं में आवक की बात करी जाए तो जोन डियर वाला टेक्टर वाली पूरी पड़ और यह की है दोनों फड़ा पूरी आवक थी और के स्वाब इनकी बारे करी जाए तो यह वाली पड़ और इसके पाद वाले देर फड़ आवक स्वाबिन की थी और दोनों फड़ आवक गेहूं की थी और चठे की बात करी जाए तो दोस्तों पूरा चठा स्वाबिन में भी बढ़ा गाया था किसान भाईयों का हमारे यूटूब चैनल फार्मर देभू में बहुत-बहुत स्वागत दोस्तों आज बात करी जाए 139-2022 के दिन विशाल चना गेहूं और स्वाबिन की दोस्तों आज नहीं स्वाबिन का कुछ भी आवक नहीं थी और क्या रहा दोस्तों 139-2022 वार मंगल कि दिन और आवक की बात करें तो दोस्तों आपने वीडियो के शुरू में देख लिए होगी आज क्या रही आवक क्वालेटी नुशार आज क्या रहा विशाल चना स्वाबिन और गेहूं का भाव देखी वीडियो में तो देख सकते हो पहला क्वालेटी की स्वाबिन थी दिना ग्रेडिंग में 5100 रूपर भी किये दोस्तों 5100 रूपर 139202 के दिन दोस्तों देख सकते हो ग्रेडिंग माल था जो कि तेवास मंडी में दाने की बात करें तो थोड़ा कटा-पीटा में तेवास मंडी में पांच 1261 रूपया कई भाव विकी दाई जी कहा का रिन वाला हूँ बांगड और हमारा पेत्रक गाउं का पास में भी आ 50 रूपर भी किये 4050 दोस्तों ये बिना ग्रेडिंग माल था जो कि मिट्टी मिक्स 4050 तेरा आट दो हजार बारिस के दिन तेरा नो पांच 1280 रुपर रुप ये ब्रोस्तों ये कउलेटि की स्वाविं ग्रेडिंग माल था बड़े दना था जोसे चीज़ पांच 1230 पांच 1230 तो चार आज 1530 बिना ग्रेडिंग माल था पाला मेक्स अब्च्छ देख सकतो स्वाविं की ये ये कॉलेटिव जो कि देवास दोस्तों सोयाविन के बाद गेहों में क्या रहा मार्केट बने रही है वीडियो में अच्छा रहा कि मैं तो अजयार अशी रूपए विखा हिए तेजस वराइटि का दिख रहा है थ्यूवह अधर सी की क्या आएटिवी देख सकते हैं डेवास मंडी में आच वालेटि देखा है वाईट सी रूपए विखा दोस्तों भाईस एस स्यूवह किस्ट यहत्ता नील को लेड़ी का गेहों देख सकते हो जो कि 2170 रुपे विगा देवास मंडी में बाट करी जाए दाने की तो बड़े गाने की दोस्तों गेहों के बाद स्वाइबिन में क्या रहा है विसाल चने का मार्केट देख सकते हो बड़े साथ सो त्रह दाना था दोस्तों 4820 रुपे विका यह डान विसाल चने की क्वालेटी का देख सकते हो 4820 रुपे देवास मंडी में 1392 बाट इसके बाट देवास मंडी में 1425 रुपे विका दोस्तों मंडी भाव जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और ज्यादा से ज्यादा अपने किसान भाई हो तो पचाई जय ही जवान जय ही किसान